सीधे शब्दों में कहें तो केरला में कुल बत्तीस हजार लड़कियों ने इस्लाम धर्म कबूल किया, इसका कोई भी सॉलिड प्रूफ नहीं है। एक बात यह भी ध्यान देने वाली है कि महिलाओं के आईएसआईएस में शामिल होने पर ओमन चांडी ने कुछ भी नहीं बोला था।
दोस्तों, जो लोग इस्लाम और मुसलमानों के दुश्मन हैं, उन लोगों ने हमेशा दुनिया वालों को अंधेरे में रखा है। कभी भी उन्होंने इस्लाम के बारे में सही बात नहीं बताया है, बल्कि हमेशा इस्लाम के बारे में नेगेटिव चीज़ को सामने किया है। हमेशा ये लोग झूठ, मक्र, फरेब और अय्यारी प्रोपेगेंडा को सामने करते हुए लोगों को डराते और धमकाते हैं। The Kerala story भी इसी तरह की झूठ पर बनी हुई फिल्म है। सबूत आप लोगों के सामने में है। यूट्यूब पर एक चैनल है द लल्लन टॉप, यहाँ पे आप थंबनेल में देख सकते हैं कि थंबनेल में इसने क्या लिखा है। इसके टाइटल और थंबनेल को देख सकते हैं, जिसमें लिखा है बत्तीस हजार हिंदू महिलाओं को मुस्लिम बनाया, the Kerala story अपने ही दावे से पलट गए। इस फिल्म के जरिए सीधे साधे हिंदू भाइयों के दिमाग में जहर डालने की कोशिश की जा रही है मुसलमानों के खिलाफ। आम हिंदू भाइयों के जहन में एक भ्रम पैदा किया जा रहा है कि बत्तीस हजार हिंदू औरतों को इस्लाम धर्म में ज़बरदस्ती कन्वर्ट किया गया और उन्हें टेररिस्ट बनाया गया, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल उल्टा है। आप इस वीडियो को जाकर के पूरी देखें, आप लोगों को इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। इस वीडियो के बीच से मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं, जिसमें देख सकते हैं कि इसमें सिर्फ तीन औरतों के बारे में कहा गया है कि इन तीन औरतों ने इस्लाम धर्म को अपनाया या ये कि उनके ऊपर में ज़बरदस्ती किया गया। अगर इनके ऊपर में ज़बरदस्ती किया गया तो ये बिल्कुल गलत है। जिसने भी इस तरह की हरकत की है उसको सज़ा मिलनी चाहिए। ज़ोर ज़बरदस्ती से इस्लाम कबूल कराना कुरान और हदीस हमें इसकी तालीम नहीं देता है। लव जिहाद, ये जिहाद, वो जिहाद, ये सारी चीज़ प्रोपेगेंडा है। अगर आप कुरान और हदीस खोल कर देखेंगे तो वहाँ पर आप लोगों को मिलेगा कि एक अजनबी मर्द और औरत को आपस में मिलना जुलना मना है, आपस में फ्रेंडली बातचीत करना मना है, चाहे वो औरत मुस्लिम हो या ये कि हिंदू हो। ये हुक्म सबके लिए बराबर है। अजनबी औरतों और गैर महरम औरतों, इसी तरह अजनबी मर्द और गैर महरम मर्द, इस्लाम के रूल के हिसाब से इन दोनों का आपस में मिलना जुलना, बातचीत करना, इसी तरह फ्रेंडली होकर के गपशप लगाना ये सख्त मना है। कुरान और हदीस हमें इन चीज़ों से दूर रहने को कहता है। अगर कोई आदमी इस्लाम के इस रूल को तोड़ करके आपस में बातचीत करता है और ये बातचीत आगे बढ़ करके किसी रिलेशनशिप में बदल जाती है तो इसमें इस्लाम का कोई भी कसूर नहीं है, क्योंकि इस्लाम तो पहले ही स्टेप पर इस चीज़ से मना कर दिया था कि इस तरह आपस में मिलना जुलना, बातचीत करना, यहाँ तक कि एक दूसरे की तरफ देखना भी मना है। इस्लाम हमेशा किसी भी बुराई को जड़ से ख़त्म करने की बात करता है।
लेकिन मीडिया वाले लोगों को कुछ और ही चीज़ दिखाना चाहते हैं। मीडिया वाले islam के पीछे जिस तरह हाथ धो करके पड़े हुए हैं, अगर ये किसी दूसरे मज़हब के पीछे, किसी दूसरे धर्म के पीछे लग जाए तो उस धर्म का पचास साल के बाद में कोई अता पता नहीं रह जाएगा। लेकिन islam की सच्चाई इन तमाम मीडिया वालों के सामने में टिकी हुई है और हमेशा ये टिकी रहेगी। मज़हब islam ये रहती दुनिया तक के लिए आया है। जब islam मज़हब इस धरती से ख़त्म हो जाएगा तो क़यामत आ जाएगी। हदीस कुरान में हमें यही मिलता है।